प्रिय छात्र, जब पिछले सालों में घटित कुछ प्राकृतिक आपदाओं की घटनाओं को याद करते ही हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। किल्लारी का भूकंप, मुंबई की मूसलाधार बारिश, पूर्वी तट पर आई सुनामी, ऐसी अनेक घटनाएँ हैं। ऐसी कई घटनाओं के बारे में भी हमने सुना है। हमने पिछले साल आग, भूचाल, जंगल में लगने वाली आग, बाढ़ जैसी घटनाओं का और इसके साथ साथ मानव निर्मित विपदाओं का भी अध्ययन किया है। इस अध्ययन के आधार पर आप बिजली का गिरना, अकाल जैसी आपत्तियों का वर्गीकरण कैसे करेंगे? इस साल हम आपदाओं के बारे में अधिक जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। क्या इन सारी आपदाओं का हमसे कोई संबंध है? इन आपदाओं के समय हमारी भूमिका क्या होनी चाहिए? आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? इनमें से कुछ आपदाएँ हम टाल सकते हैं और अन्य आपदाओं के लिए हम सतर्क रह सकते हैं। इस पाठ में हम जानेंगे कि किस प्रकार इन आपदाओं से हमारा करीबी संबंध रहता है और इन आपदाओं के समय हमें क्या करना होगा। इन सारी आपदाओं में जिस आपदा का हमें बार बार सामना करना पड़ता है वो है सूखा। पानी की कमी के कारण खेत में फसल नहीं उगती है, धान की कमी आती है, अनाज की कमी महसूस होती है। इस कारण अकाल की परिस्थिति निर्माण होती है। इस अकाल को सौम्य अकाल और तीव्र अकाल इन दो प्रकारों में विभाजित किया जाता है। आमतौर से अकाल जैसी आपदा बारिश की कमी के कारण होती है, फिर भी इसके लिए बड़ी हद तक मानव निर्मित कारण भी जिम्मेदार होते हैं। मानव की कुछ गलत कृतियों के कारण अकाल की परिस्थिति निर्माण होती है। साल 2013 में महाराष्ट्र ने बड़े ही तीव्र अकाल का सामना किया था, जिसका परिणाम पूरे महाराष्ट्र राज्य को भुगतना पड़ा था। पुराने जमाने में अकाल और घास की कमी की आपदा हमेशा बनी रही है, लेकिन शिवाजी महाराज और छत्रपति शाहू महाराज ने उनके शासनकाल में अकाल पर मात करने के लिए जल नियोजन और जल संचय इन उपायों का अवलंबन किया था। मलिक अंबर ने औरंगाबाद में पीने की पानी के लिए नहरें खुदवाई थी। वह नहरें आज भी वहां मौजूद हैं। अकाल के अनेक कारण हैं। तापमान में बदलाव, आंधी, तूफान, ठंडा मौसम, कोहरा, वातावरण में बदलाव, फसल पर पड़ने वाला कोई रोग आदि।
जिसके कारण फसल का प्रमाण कम हो जाता है। इन सारे कारणों के कारण धान की कमी महसूस होती है। पूरे जगत में अनेक प्रदेशों में अकाल के संबंध में उल्लेख मिलते हैं, लेकिन जो भयानक और तीव्र अकाल हुए हैं वे भारत और चीन में हुए हैं। आजकल बढ़ती जनसंख्या के कारण पानी की मांग भी बहुत बढ़ गई है, जिसके कारण पर्यावरण में असंतुलन हो गया है, जो पानी की कमी का कारण बना है। बढ़ती जनसंख्या के कारण पानी का अमर्याद उपयोग हो रहा है। आपने हरित क्रांति के बारे में सुना होगा। हरित क्रांति अनाज के उत्पादन को बढ़ाने में कामयाब रही, लेकिन इसके लिए इस्तेमाल की गई रासायनिक खाद, जंतुनाशक, कीटनाशक, इनकी वजह से पर्यावरण पर विपरीत परिणाम हुआ है। इसके कारण जमीन की उत्पादन शक्ति भी घट गई है। चलिए अब हम कुछ ऐसी बातों के बारे में जानते हैं जिनके चलते हम अकाल की तीव्रता कम करने के लिए कुछ कर सकें, साथ ही हमारे घर वालों को भी इसकी जानकारी दे सकें। हमारे लिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि हर एक घर में कितना पानी इस्तेमाल किया जाता है, जिसके आधार पर हम पानी की ज़रूरत का योग्य तरीके से नियोजन कर सकें। घर में रोज़मर्रा के कामों के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला पानी बगीचे में पेड़ों में डालकर उपयोग में लाया जा सकता है। कारखानों में इस्तेमाल किए पानी को भी शुद्ध करके पुनर्उपयोजित करना चाहिए। बारिश का पानी जमा करके खेती के कामों में लाया जा सकता है। इसके साथ साथ बारिश के पानी का उपयोग भूगर्भ जल की मात्रा को बढ़ाने के लिए भी होता है। इस प्रकार के सभी उपायों का अवलंबन करना चाहिए। आप जिस परिसर में रहते हैं वहाँ पर भूगर्भ जल की मात्रा को बढ़ाने के लिए क्या करना होगा, इसका विचार करना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण उपाय है वृक्ष लगाना, वृक्ष न तोड़ना और उनका संवर्धन करना। समय के अनुसार जलवायु में तथा वातावरण में अनेक बदलाव होते हैं। इसका अध्ययन कर पानी, योग्य फसल आदि का नियोजन आवश्यक है। इस साल हमने जून से अक्टूबर 2019 के काल में सभी ओर जोरदार बारिश का अनुभव किया था। कहीं-कहीं बादल फटने के कारण मूसलाधार बारिश हुई। कभी-कभी बारिश वाले बादलों से जो पानी ज़मीन पर वर्षा के रूप में नहीं गिरता और ज़मीन की उष्णता के कारण फिर से बाफ बनकर बादलों में घुल जाता है। ऐसे समय बादलों में भाप का संकेंद्रण अधिक हो जाता है और किसी विशिष्ट भूभाग पर 100 मिलीमीटर प्रति घंटा अथवा उससे भी ज़्यादा बारिश होती है। उसे ही बादल का फटना कहते हैं। बादल का फटना एक प्राकृतिक आपदा है।
6 अगस्त 2010 इस दिन लद्दाख लेह में, 2013 को उत्तराखंड में, 26 जुलाई 2005 को मुंबई में और 26 सितंबर 2019 में पुणे में ऐसे ही बादल फटने के कारण मूसलाधार बारिश हुई थी। इन सारे उदाहरणों में उत्तराखंड में जो बादल फटने के कारण मूसलाधार बारिश हुई थी, उसके कारण बहुत मात्रा में जीवित हानि हुई थी। बाढ़ भी प्राकृतिक आपदा का उदाहरण है। भारत में अनेक नदियों में वर्षा ऋतु के दौरान बाढ़ आती है। कभी-कभी बाढ़ की तीव्रता इतनी ज़्यादा होती है कि उसके कारण बहुत बड़ी हानि होती है। बाढ़ नियंत्रण को अधिक प्रभावी बनाने के लिए भारत सरकार ने 1976 साल में राष्ट्रीय बाढ़ आयोग की स्थापना की थी और इस आयोग की ओर से बाढ़ नियंत्रण के लिए योग्य कदम उठाए गए हैं। इस आयोग ने गांव के स्तर से राष्ट्रीय स्तर तक बाढ़ नियंत्रण के संदर्भ में एक प्रारूप तैयार किया है। इसके अंतर्गत अनेक बाढ़ नियंत्रक उपायों वाली योजनाओं को अपनाया भी गया था, जैसे पहाड़ी प्रदेशों में छोटे बांध बांधना, मानव निर्मित तालाब तैयार करना, नदियों का पात्र कृत्रिम पद्धति से सीधा करना, जंगलों का निर्माण और नदीजोड़ परियोजना आदि योजनाएं हैं।